Hello friends, आपका बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने YouTube channel law spjeet में। आज का हमारा टॉपिक है review petition. इस video में हम देखेंगे कि review petition क्या है, review petition कौन दायर कर सकता है, review petition दायर करने के आधार क्या है, review petition कितने दिनों में दायर की जानी चाहिए, यदि review petition खारिज हो जाए तो आगे क्या विकल्प है। तो video शुरू करते हैं। सबसे पहले देखते हैं कि review petition क्या है। review petition को हिंदी में पुनर्विचार याचिका या समीक्षा याचिका कहते हैं। संविधान के अनुसार सुप्रीम कोर्ट द्वारा दिया गया निर्णय अंतिम निर्णय होता है, लेकिन संविधान के अनुच्छेद 137 के तहत सुप्रीम कोर्ट को अपने फैसले पर पुनर्विचार करने का अधिकार है। सुप्रीम कोर्ट के दिए किसी फैसले पर पक्षकार कोर्ट से आग्रह करता है कि वो अपने निर्णय पर फिर से विचार करे और इसके लिए कोर्ट में जो पिटीशन फाइल की जाती है उसे review petition कहते हैं। पुनर्विचार याचिका सुप्रीम कोर्ट की उसी बेंच के समक्ष दाखिल की जाती है जिसने फैसला सुनाया है। याचिका दाखिल होने के बाद सुप्रीम कोर्ट के ऊपर है कि वो याचिका मंजूर करे या न करे। हालांकि सुप्रीम कोर्ट प्रत्येक review petition पर विचार नहीं करता है। सुप्रीम कोर्ट review petition को तभी अनुमति देता है जब पुनर्विचार करने का कोई महत्वपूर्ण आधार दिखता हो। सुप्रीम कोर्ट में दाखिल होने वाली निन्यानवे पॉइंट नौ फीसदी पुनर्विचार याचिकाएं खारिज हो जाती है। सिर्फ जीरो पॉइंट वन फीसदी पुनर्विचार याचिकाओं पर सुनवाई होती है। अब देखते हैं कि review petition कौन दायर कर सकता है। नागरिक प्रक्रिया संहिता और सुप्रीम कोर्ट के नियमों के अनुसार कोई भी व्यक्ति जो फैसले से असंतुष्ट है पुनर्विचार याचिका दायर कर सकता है। अब देखते हैं कि review petition दायर करने के आधार क्या है। वर्ष 2013 में सुप्रीम कोर्ट ने अपने निर्णय की समीक्षा करने के तीन आधार स्पष्ट किए थे। नंबर एक, नए और महत्वपूर्ण साक्ष्यों की खोज जिन्हें पूर्व की सुनवाई के दौरान शामिल नहीं किया गया था। नंबर दो, दस्तावेज में कोई त्रुटि या अस्पष्टता रही हो। नंबर तीन, कोई अन्य पर्याप्त कारण। अब देखते हैं कि review petition कितने दिनों में दायर की जानी चाहिए। सुप्रीम कोर्ट के नियमों के अनुसार review petition निर्णय की तारीख के 30 दिनों के भीतर दायर की जानी चाहिए। कुछ परिस्थितियों में कोर्ट review petition दायर करने की देरी को माफ कर सकती है यदि याचिकाकर्ता देरी के उचित कारणों को कोर्ट के सामने प्रदर्शित कर दे। अब यदि कोर्ट review petition को खारिज कर दे तो याचिकाकर्ता के पास क्या विकल्प बचेंगे। यदि सुप्रीम कोर्ट द्वारा review petition को खारिज कर दिया जाता है तो भी सुप्रीम कोर्ट से दोबारा समीक्षा करने का अनुरोध किया जा सकता है। इस प्रकार की याचिका को सुधारात्मक याचिका अर्थात curative petition कहा जाता है। रूपा हुरा बनाम अशोक हुरा 2002 के मामले में सुप्रीम कोर्ट ने पहली बार सुधारात्मक याचिका शब्दावली का प्रयोग किया था। सुधारात्मक याचिका को सुप्रीम कोर्ट में अनुच्छेद 142 के अंतर्गत दाखिल किया जा सकता है। तो दोस्तों, इस प्रकार आज हमने review petition के बारे में जाना। यदि आपको video और जानकारी अच्छी लगी तो video को लाइक करें, शेयर करें और यदि आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।